हेलो फ्रेंड्स दोस्तों आज मैं आपको बताने वारी हूँ सिंग पढ़नी के कुछ ऐलवेदिक नुसकों के बारे में दोस्तों वैसे तो सिंग पढ़नी एक जड़ी बूटी होती है लेकिन क्योंकि ये जंगल में पाय जाती है इसलिए इसे ज्यादा तर लोग जंगली घास के रूप में ही प्रियोग करते हैं ज्यादा तर लोगों को सिंग पढ़नी के और शद्य गुणों के बारे में भी पता नहीं होता है और इसी की वज़े से हम लोग सिंग पढ़नी जैसी शुद्ध घास को बहुत ही ज़्यादा नजर अंदास कर देते हैं लेकिन अगर आपको बिमारियों से बचना है तो आपको इस अच्छे से पौधे की और सुन्दर सी घास की कुछ और फायदों को जानने की जरूरत है क्योंकि यह जंगली घास है इसलिए जंगल के अंदर ही पाय जाती है तिसलिए अगर आप कभी भी कैमपेंच करने के लिए आप घूमने के लिए या थोड़े एडवनचरी स्टॉर के लिए जंगल बगयरा में जाते हैं और आपको ये घास मिल जाती है तो आप इसे अपने पास रख सकते हैं क्योंकि ये आपकी प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाने के लिए काफी बहतर है अगर आपका पेट सही तरीके से काम नहीं करता है पाचंत के लिए आप स्वस्त नहीं है तो भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं ये आपको साल हो साल तक जमा दिखाती है और हमारी हट्टियों को मजबूत बनाने के लिए काफी सही तरीके से काम करती है अगर शरीर के अंदर कहीं बहुत ज्यादा अंदरूनी दर्द है तो आप सिंख पढ़ने की कुछ मातरा को डॉक्टर से कंसर्ट करके ले सकते हैं ऐसा करने से ये अंदरूनी दर्द को भी काफी हद तक कम कर देती है सो दोस्तों देखा आपने मामूले से दिखने वाली घास भी हमारे शरीर को रोगों से दूर कर सकती है इसलिए इसे नजर अंदास बिलकुल ना करें मेरी ब्यूटी और हलसे रिलेटीड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सब्सक्राइब कीजिए